Am I audible? Okay, good evening guys, कैसे हो आप लोग? आज का कुछ फायर क्वेश्चंस कराने जा रहा हूँ इलेक्ट्रोस्टैट का। तो देखो पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है an oil drop of 12 excess electron is held stationary under a constant electric field of 2.55 into 10 to the power 4 newton per coulomb. एक ऑयल ड्रॉप है, सपोज दैट कि ये आपका एक ऑयल ड्रॉप है, एक ये ऑयल ड्रॉप है, ठीक है। इस पे 12 एक्सेस इलेक्ट्रॉन है। 12 एक्सेस इलेक्ट्रॉन कहने का क्या मतलब है? सपोज दैट कि इनिशियली नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन इक्वल था, तो उस पे नेट चार्ज जीरो हो गया। फिर 12 एक्सेस इलेक्ट्रॉन दिए तो इस पे जो नेट चार्ज हो जाएगा Q equal to minus twelve E होगा। अगर एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज माइनस ई है तो 12 इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना हो जाएगा? माइनस ट्वेल्व ई। ओके, तो यहाँ पर ये चार्ज दिया गया। बोल दिया गया है क्वेश्चन में कि ये जो ऑयल ड्रॉप है, ये, ये ऑयल ड्रॉप है, ये स्टेशनरी है। जब स्टेशनरी कैसे रहेगा? नीचे आपका फोर्स mg लग रहा है। अगर सेम फोर्स mg के इक्वल अपर साइड में लगेगा, अगर F equal to mg हो जाएगा तो आपका स्टेशनरी होगा, स्टेशनरी हो जाएगा। लेकिन ये फोर्स लगेगा कैसे? तो मिलिकन साहब ने बोला कि ये force due to electric field लगेगा। सपोज दैट कि ऊपर प्लेट है, पॉजिटिव प्लेट है, नीचे निगेटिव प्लेट है, इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे की तरफ आएगा इस तरीके से। अगर कोई भी निगेटिवली चार्ज अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा गया है तो उस पे जो फोर्स लगता है इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। तो हमारा जो फोर्स लगा इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में ये एफ लगा। कितना फोर्स लगता है? F equal to Q E. अब क्वेश्चन में दे दिया गया है कि ये ऑयल ड्रॉप है, स्टेशनरी है, यानी स्टेशनरी तभी होगा जब F equal to M G, यानी क्यू ई इक्वल टू आपका एम जी होगा। चार्ज कितना है इस ऑयल ड्रॉप पे? चार्ज है माइनस ट्वेल्व ई और E equal to M G. Mass नहीं दिया गया है, दूसरा क्वेश्चन में दिया गया है डेंसिटी जो है 1.26 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो हम जानते हैं density equal to mass upon volume, तो मास को हम लिख सकते हैं density into volume. Volume of oil drop हो जाएगा आपका four by three pi R cube. तो यहां से लिखो minus twelve E E equal to rho four by three pi R cube into G.
जी का वैल्यू गिवन है कितना? 9.81 और ई का वैल्यू भी आपका दिया गया है। तो यहाँ से निकालो, आर क्यूब आपका हो जाएगा माइनस ट्वेल्व, ई का value one point six into ten to the power minus nineteen and capital E यानी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का value two point five five into ten to the power plus four हो जाएगा। ऊपर में थ्री चला जाएगा, नीचे आ जाएगा रो, रो का वैल्यू दिया गया one point two six four, pi का वैल्यू हो जाएगा बाईस बटे सात एंड जी का वैल्यू हो जाएगा नाइन पॉइंट एट वन। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आर क्यू का जो वैल्यू हो जाएगा वो आ जाएगा zero point nine four into ten to the power minus eighteen metre, minus eighteen. Okay, जब यहाँ से आर का वैल्यू जब निकालोगे, आर इक्वल टू हो जाएगा आपका nine point eight one into ten to the power minus seven metre, ये आपका रेडियस हो जाएगा। तो मिलिकन साहब ने वाइल्ड ड्रॉप एक्सपेरिमेंट से चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन निकाला था एंड उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन आपका गिवन है। अगला बोला गया है कि कौन सा इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन सही है, तो ए में देखते हैं। ए में देखिए, ए में बता रहा है कि एक कंडक्टर है, कंडक्टर से, कंडक्टर पे पॉजिटिवली चार्ज है, डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। तो किसी भी पॉजिटिवली चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड कंडक्टर से जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन है वो आउटवर्ड जाता है and perpendicular to the surface होता है, यानी 90 डिग्री होगा। ये आउटवर्ड तो जा रहा है, आप देख रहे हैं एरो बाहर की ओर है। तो चलो एक रूल फिल फुलफिल कर दिया इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन का प्रॉपर्टी। दूसरा कह रहा है कि ये 90 डिग्री होता है सरफेस से, तो यहाँ आप चार्ज देखें, ध्यान से देखें, अगर ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन ऐसे जा रहा है, लेकिन अगर ये सरफेस से देखा जाए, सरफेस पे एक टेंजेंट ड्रॉ किया जाए, तो सरफेस से देखा जाए तो ये 90 डिग्री आपका नहीं हो रहा है। ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन ऐसे है, इस पे एक टेंजेंट ड्रॉ करो तो फिर भी ये 90 डिग्री नहीं हो रहा है, यानी ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन का प्रेजेंटेशन गलत है। फर्स्ट वन। सेकेंड आते हैं। सेकेंड कह रहा है कि यहाँ पॉजिटिव से चार्ज निकल रहा है, आप देख रहे हैं इस पॉजिटिव से चार्ज बाहर निकल रहा है, सही है। मैंने बोला था कोई भी पॉजिटिवली चार्ज बॉडी से इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन आउटवर्ड बाहर निकलता है, निकलता है। दूसरा मैं बता रहा हूं कि निगेटिवली चार्ज बॉडी पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन अंदर आता है, मतलब इनवर्ड होता है। तो यहाँ पर देख रहे हो कि ये पॉजिटिवली चार्ज है, बट इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन इस पॉजिटिवली चार्ज की ओर आ रहा है इसके, तो ये तो गलत हो गया। अगर यहाँ निगेटिवली चार्ज रहता तो ये सही होता। तो आपका ये वाला भी ऑप्शन बी वाला भी गलत हो गया। सी देखते हैं। सी है पॉजिटिवली चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आउटवर्ड होगा, चलो सही है। परपेंडिकुलर होगा तो ये 90 डिग्री आपको दिख रहा है परपेंडिकुलर। दूसरा इलेक्ट्रिक, दूसरा पॉजिटिवली चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड आउटवर्ड होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, ये भी सही है। तो यहाँ पर सारे कॉन्सेप्ट आपको सही दिख रहे हैं, यानी ये वाला आपका सी वा, सी नंबर वाला ऑप्शन आपका सही है। दूसरा यहाँ से एक चीज हमको और दिख रहा है कि ये जो पॉजिटिवली चार्ज है, ये पॉजिटिवली चार्ज है, दोनों के बीच में रिपल्सन होता है, सेम चार्जेस के बीच में रिपल्सन होगा। तो यहाँ पर ये, ये दोनों लाइंस शो कर रहा है कि आपका इन दोनों पॉजिटिवली चार्ज में रिपल्सन हो रहा है, ठीक है। अगला ये देखो, पहला electric field line never cross to each other, यहाँ देखो क्रॉस हो रहा है इस पॉइंट पे, यहाँ पर आप देखिए क्रॉस हो रहा है। रीजन क्या है, अगर कहीं भी मान लिया कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इस डायरेक्शन में जा रहा है, दूसरा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो किसी एक पॉइंट पे हम पॉइंट मान लिया कि इस पॉइंट पे हम इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन निकालेंगे, तो किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पे इलेक्ट्रिक फील्ड का जो जब डायरेक्शन निकालना होता है तो वहां से टेंजेंट ड्रॉ करते हैं। तो हमने ये किया, टेंजेंट ड्रॉ किया, तो टेंजेंट ड्रॉ किया, इस इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इस तरफ आया। दूसरा इसी पॉइंट पे अगर इस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के ऊपर हम टेंजेंट ड्रॉ किए तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इस, इस तरफ आया। तो एक ही पॉइंट पे दो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन पॉसिबल नहीं है, इसलिए electric field line never crosses to each other. तो ये वाला ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। थर्ड वाला, सॉरी ई वाला, ई देखते हैं, electric field line never form close loop. यहां पर आप देख रहे हो कि ये क्लोज लूप फॉर्म कर रहा है, तो ये वाला भी आपका गलत होगा। तो आपका इसमें सिर्फ ऑप्शन नंबर सी सही है, बाकी सारे A B D and E का इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन का रिप्रेजेंटेशन गलत दिया गया है। सही है, ओके। अगला, अगला question, in a certain region of a space electric field is along the Z direction throughout. Electric field है आपका जेड डायरेक्शन में, ये आपका एक्स डायरेक्शन हुआ, ये आपका वाई डायरेक्शन हुआ, ये आपका निगेटिव जेड डायरेक्शन हुआ, ये आपका पॉजिटिव जेड डायरेक्शन हुआ। तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इस जेड डायरेक्शन में है, इस जेड डायरेक्शन में है, ठीक है। The magnitude of electric field is however not constant but increase uniformly along the positive Z direction. Electric field constant नहीं है बट पॉजिटिव जेड डायरेक्शन की ओर इंक्रीज कर रहा है, यानी आपका DE by D Z का वैल्यू आपका दिया गया है ten to the power five newton per coulomb. Positive Z direction की ओर आपका इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज कर रहा है।
ठीक है, दूसरा कह रहा है what are the force and torque experienced by the system, total dipole moment equal to ten to the power minus seven coulomb metre. तो क्वेश्चन में पूछ रहा है कि फोर्स कितना होगा एंड टॉर्क कितना होगा इस डायपोल पे। एक डायपोल मोमेंट दिया गया है ten to the power minus seven, suppose that कि यहाँ पर एक डायपोल मोमेंट है निगेटिव जेड डायरेक्शन की ओर, कितना दिया गया आपका ten to the power minus seven coulomb metre. ठीक है, निगेटिव जेड डायरेक्शन की ओर। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायरेक्शन है पॉजिटिव जेड की ओर है, डायपोल मोमेंट का जो डायरेक्शन है निगेटिव जेड की ओर है। तो पहला हमसे फोर्स पूछा है, तो फोर्स इक्वल टू अगर Q into E होता, F equal to Q E. अब F equal to Q E तभी होता है जब इलेक्ट्रिक फील्ड आपका कांस्टेंट है। यहाँ पर आपका इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट नहीं है तो F equal to हो जाएगा Q D E by D L into D L, and dipole moment equal to होता है Q into D L. तो यहाँ से F equal to आ जाएगा, यहाँ से देखिए F equal to आ जाएगा, ये Q into D L को हम P लिख सकते हैं डायपोल मोमेंट, और D E by D L. तो P का वैल्यू आपका दिया गया है कितना है ten to the power minus seven negative में, and D E by D L का वैल्यू दिया गया है into positive ten to the power five. तो फोर्स का जो वैल्यू आ जाएगा हमारा ten to the power minus two coulomb आ जाएगा, वो भी निगेटिव डायरेक्शन में, निगेटिव जेड डायरेक्शन में। तो हमारा फोर्स जो लगेगा निगेटिव जेड डायरेक्शन में एफ इक्वल टू लगेगा minus ten to the power minus two coulomb. दूसरा पूछ रहा है टॉर्क कितना होगा, तो टॉर्क इक्वल टू हम लोग जानते हैं torque, torque equal to PE sine theta, और एंगल किसके किसके बीच में होता है, dipole moment and electric field. तो यहाँ देखो डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन निगेटिव जेड डायरेक्शन है और इलेक्ट्रिक फील्ड का पॉजिटिव जेड डायरेक्शन है, तो इन दोनों के बीच एंगल कितना बन रहा है 180। तो टॉर्क इक्वल टू हो जाएगा आपका पीई साइन 180 डिग्री। साइन 180 का वैल्यू कितना होता है जीरो, तो टॉर्क कितना हो जाएगा आपका जीरो। सिंपल क्वेश्चन था। ओके, अगला 1.28 क्वेश्चन कह रहा है एक conductor A with a cavity shown in figure. एक कंडक्टर है, एक कंडक्टर है, उसके अंदर एक कैविटी बनाया गया है, दिखाया गया फोटो में। कैविटी का मतलब क्या होता है कि सपोज है कि एक पूरा कंडक्टर है, अगर उसके अंदर से अगर हम मास उस कंडक्टर का कुछ निकाल लें तो जो खाली जगह बचा उसको हम लोग कैविटी कहते हैं। क्वेश्चन में दिया गया है कि इस कैविटी को हम चार्ज क्यू दिए, जैसे ही हमने चार्ज क्यू दिए तो entire charge appear, entire charge must appear on the outer surface of the conductor. तो जैसे ही हमने चार्ज क्यू दिया तो पूरा का पूरा चार्ज आउटर सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूट हो गया। ये हमको प्रूफ करना है कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुआ। तुम गॉस लॉ से आसानी से प्रूफ कर सकते हैं। सपोज that कि ये आपका एक कंडक्टर है, ये इसकी कैविटी है, कैविटी पे हमने प्लस चार्ज क्यू दिया, प्लस चार्ज क्यू दिया, ठीक है। अब हम जानते हैं कि कोई भी कंडक्टर में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जीरो होगा due to the static charge. तो अगर हम यहाँ पर एक गॉसियन सरफेस लिए, सपोज that ये एक हमने गॉसियन सरफेस लिए, गॉसियन सरफेस इस कैविटी को इंक्लोज कर रहा है। अब बताओ ये कंडक्टर है तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, जीरो हो जाएगा। ये कंडक्टर है, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड आपका जीरो हो जाएगा, यानी इस वाले पोर्शन में आपका इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगा। जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो यानी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन नहीं होगा, यानी कोई सा भी ऐसा लाइन नहीं होगा जो इस गॉसियन सरफेस से परपेंडिकुलर क्रॉस कर सके, इससे बाहर जा सके, इससे बाहर जा सके, कोई सा भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हम जो गॉसियन सरफेस लिए हैं वो हम कंडक्टर के अंदर लिए हैं और हमको पता है in the conductor electric field zero होता है। जब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा यानी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन भी नहीं होगा। तो यहाँ पर अगर हम फाई गॉसियन सरफेस के लिए लिखें तो integration of E into D S यानी डी ए, डी एस यानी डी ए एरिया, तो हमारा फाई जो हो जाए फ्लक्स हो जाएगा गॉसियन सरफेस के लिए, ई आपका तो जीरो है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन नहीं है, तो ई जीरो इंटू डी ए, तो फ्लक्स जो हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा, टोटल फ्लक्स जीरो हो जाएगा। अब हम जानते हैं phi equal to Q inside by epsilon naught. जब फाई जीरो है तो Q inside by epsilon naught यानी क्यू इनसाइड भी आपका जीरो हो जाएगा। यानी अगर हम कोई गॉसियन सरफेस लिए तो गॉसियन सरफेस अगर हम ये लिए तो कह रहा है कि इसके अंदर कोई भी नेट चार्ज नहीं है, बट हमने क्वेश्चन में देखा कि इसके कैविटी के अंदर प्लस पॉजिटिव चार्ज दिया गया है, but according to the Gauss law अंदर चार्ज जीरो होना चाहिए।
तो हम कॉन्सेप्ट को तो नकार नहीं सकते हैं, यानी अंदर में अंदर में कहीं ना कहीं सेम अमाउंट ऑफ़ चार्ज, जैसे अंदर में पॉजिटिव क्यू है तो अंदर में कहीं ना कहीं same amount of charge minus Q present होगा, तभी प्लस क्यू और minus Q equal to zero हो जाएगा। दूसरी दूसरी कॉन्सेप्ट हम ये जानते हैं कि सपोज़ that ये कंडक्टर है तो कंडक्टर पे आपका positive ion and electron present रहता है, positive ion electron, positive ion and electron present रहता है। अब हम ये प्रूफ करने जा रहे हैं कि इस गॉसियन सरफेस के अंदर नेट चार्ज ज़ीरो होगा। एक बात बताओ, ये पॉजिटिव चार्ज इस इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, जैसे ही अट्रैक्ट करेगा तो ये सारा का सारा इलेक्ट्रॉन यहाँ जाके इस कैविटी के अंदर डिपॉजिट हो जाएगा। अब कितना डिपॉजिट होगा तो हम अभी देखे हैं कि इनसाइड the इस कैविटी यानी इनसाइड the इस गॉसियन सरफेस के टोटल चार्ज ज़ीरो है, यानी आपका Q और ये मान लिया माइनस क्यू इंड्यूस हुआ, ये वाला चार्ज, ये वाला चार्ज, ये इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींचेगा तो यहाँ माइनस आ जाएगा। अब ये माइनस कितना आएगा वो हम निकाल रहे हैं, तो यहाँ पर Q equal to आ जाएगा, यहाँ से देखिए Q equal to आ जाएगा माइनस क्यू, यानी equal amount of charge negatively charge इस कैविटी के अंदर आ जाएगा, तभी तो नेट चार्ज ज़ीरो होगा। तो पहला ये प्रूफ हो गया, अभी नहीं हुआ है, ठीक है। तो हमने देखा कि सारा का सारा इलेक्ट्रॉन यहाँ से, सारा का सारा इलेक्ट्रॉन यहाँ से चला गया है इस कैविटी के अंदर, इस कैविटी के अंदर। तो कंडक्टर में क्या सिर्फ पॉजिटिव आयन बन गया, पॉजिटिव आयन रह गया। तो कोई सा भी कंडक्टर में अगर एक्सेस चार्ज प्रेजेंट रहता है तो सारा का सारा चार्ज सरफेस की ओर मूव कर जाता है। तो यहाँ पर एक्सेस चार्ज आपका पॉजिटिव दिख रहा है, पॉजिटिव आयन दिख रहा है, तो ये सारा का सारा पॉजिटिव आयन कहाँ पर सरफेस की ओर चला जाएगा। तो अंदर में अगर प्लस क्यू कैविटी को देंगे, कैविटी के अंदर अगर हम प्लस क्यू देंगे तो हमारा सेम अमाउंट ऑफ चार्ज जो है सरफेस पे दिखेगा। ये हमने इस गॉस लॉ से प्रूफ कर दिया। फिर से एक बार समराइज कर देते हैं। अंदर में अगर पॉजिटिव क्यू रखें, हम गॉसियन सरफेस ड्रॉ किए, गॉसियन सरफेस ड्रॉ करने से हमको ये पता चला कि फ्लक्स ज़ीरो होता है, इससे ये पता चला क्यू इनसाइड ज़ीरो है, बट यहाँ प्लस क्यू तो दिया गया है, यानी same amount of negative Q भी प्रेजेंट है, तभी टोटल चार्ज ज़ीरो होगा। तो same amount of negative Q कितना है, माइनस क्यू। इस माइनस क्यू को हम लोग इंड्यूस्ड चार्ज कहते हैं। ये माइनस क्यू आया कैसे, हमारा कंडक्टर पे पॉजिटिव आयन और इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट रहता है, तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर ये पॉजिटिव आयन खींचेगा।
तो अपनी ओर खींचेगा तो सारा का सारा इलेक्ट्रॉन जो है इस कैविटी के अंदर चला जाएगा। बाहर में कंडक्टर में क्या बच जाएगा? पॉजिटिव आयन बच जाएगा। अगर कंडक्टर में कोई सा भी एक्सेस चार्ज, यानी यहाँ पर पॉजिटिव की बात कर रहे हैं, कोई सा भी एक्सेस चार्ज प्रेजेंट होता है तो वह सारा चार्ज सरफेस की ओर चला जाता है। दूसरा कह रहा है कि बी में अगर इसी कैविटी में हम कोई बी कंडक्टर को लिए, इसी कैविटी में हम कोई बी कंडक्टर को लिए और उस पे चार्ज स्मॉल क्यू दिए, तो हमारा टोटल जो चार्ज होता है सरफेस पे क्यू प्लस स्मॉल क्यू होता है, ये प्रूफ कीजिए। सेम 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 कंडीशन होगा। यहाँ पर आप गॉसियन सरफेस ड्रॉ करेंगे, गॉसियन सरफेस ड्रॉ करेंगे तो अंदर negatively charge same amount of charge आ जाएगा, माइनस क्यू की माइनस क्यू इतना, बाहर सरफेस पे पॉजिटिव आयन बच जाएगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन ये खींच लेगा और ये पॉजिटिव आयन बाहर चला जाएगा, सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और पहले से क्यू प्रेजेंट था और प्लस क्यू फिर से आ गया, तो ये सेकंड वाला भी आपका प्रूफ हो गया। थर्ड ये कह रहा है ये sensitive instrument is to be shield from the strong electrostatic field in its environment. हमको पता है कि अंदर में इस कैविटी में हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा, तो इस कैविटी में हम कोई सा भी सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट रख सकते हैं जो इलेक्ट्रोस्टैटिक से या इलेक्ट्रिक फील्ड से जो भी सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट है इस कैविटी में हम प्लेस कर सकते हैं, because in the cavity there is no electric field. Okay, अगला क्वेश्चन कह रहा है a hollow charge conductor has tiny hole cut into its surface so that electric field in in the hole is sigma by two epsilon naught. ठीक है, अब मान ले कि एक कंडक्टर है, हॉलो कंडक्टर, इस पे पॉजिटिव चार्ज है। कह, कह रहा है कि इस कंडक्टर में एक हम छोटा सा होल कर दिए, तो होल वाला पोर्शन सपोज दैट हमने यहाँ रखा, ये होल का पोर्शन। बोल रहा है कि इस पोर्शन के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो sigma by two epsilon naught है एन कैप, ये हमको प्रूफ करके दिखाइए। तो हम मान लिए कि ये वाला होल हमने जब पहले यहाँ से यहाँ ज्वाइंट था, पहले से जब प्रेजेंट था ये होल, ये होल जब प्रेजेंट था यहाँ पर, तब क्या कंडीशन था। सपोज दैट एक पॉइंट पी लिए, तो पॉइंट पी पे इस होल के कारण, इस होल वाला सरफेस के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड E1 लगा। और मान ले इस टोटल येलो वाला पार्ट के कारण, ये वाला टोटल पार्ट के कारण हमारा इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड आपका सपोज दैट E2 लगा।
ठीक है, ओके। नेक्स्ट, अगर हम इस कंडक्टर के इनसाइड जाएं तो इनसाइड पे मान ले पॉइंट ए पी लिए, तो इसके कारण, इस वाले पोर्शन के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो इस डायरेक्शन में E1 लगेगा, और इस वाले पोर्शन के कारण, इतना पोर्शन के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर आउटवर्ड लगेगा E2। ये आउटवर्ड कैसे लगेगा अभी समझाते हैं। अगर इस पॉइंट के कारण इतना वाला पोर्शन से इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में आएगा और इतना वाला पोर्शन से इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में आएगा, दोनों electric field equal and opposite है तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगा, तो सिर्फ ये वाला पोर्शन बचेगा जिसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड आउटवर्ड आएगा E2। क्लियर है? अब हम जानते हैं inside the, uh, conductor, hollow conductor electric field zero होता है। जब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो तभी होगा जब E one equal to E two होगा, तभी तो E one minus E two equal to zero हो जाएगा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड। यानी E one E to अगर इक्वल होगा तभी यहाँ inside the hollow conductor electric field zero होगा। अब अगर हम जानते हैं कि कंडक्टर के जस्ट आउटवर्ड इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है वो आपका सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट होता है, यानी यहां पर अगर इस पॉइंट पे हम बात किए, किया जाए तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आपका सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट होगा, और नेट इलेक्ट्रिक फील्ड यानी कितना, E net sigma by epsilon naught, यानी E one plus E two equal to sigma by epsilon naught. हमको पता है E one equal to E two है, यहां से E one equal to E two, यहां से हम ई वन को ई टू भी लिख सकते हैं, यानी two E two equal to हो जाएगा सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट। तो यहां से निकल के आया ई टू, यहां से निकल के आया E two equal to sigma by two epsilon naught, तो ये आपका प्रूफ हो गया। ओके, ये आउटवर्ड डायरेक्शन एन कैप। अगला, अगला कह रहा है to obtain formula for the electric field due to long thin wire uniformly linear charge density आपका सिग्मा है, लॉन्ग थिन वायर है, सिग्मा इसका लीनियर चार्ज डेंसिटी है, इन्फिनाइट वायर है। तो बोल रहा है पॉइंट पी पे आपका इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट कीजिए, इसमें आपको गॉस लॉ यूज नहीं करना है। तो सपोज that यहां से यहां तक का आपका रेडियस डिस्टेंस आर दिया गया है पॉइंट पी पे। मैंने एक छोटा सा पोर्शन लिया डी एक्स, इस पोर्शन के कारण हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉइंट पी पे इस डायरेक्शन में आएगा डीई। दूसरा हमने इस, इस वाले पोर्शन से छोटा सा पोर्शन लिया डीएक्स, और इस पोर्शन के कारण इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड आपका आएगा डीई इस साइड, ठीक है। और ये जो डिस्टेंस लिए हैं यहाँ से हमने एक्स डिस्टेंस लिया, यहाँ से हमने एक्स डिस्टेंस लिया है, तो ये वाली दूरी कितना हो जाएगा, root under R square plus x square. ये वाली दूरी कितना हो जाएगा, root under R square plus x square. ये इन्फिनिटली है, नाइट है, ओके। एक बात बताओ, इसको हम स्प्लिट करो, इसको स्प्लिट करोगे तो यहाँ से देखो ये आपका आ जाएगा, अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा, ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा डीई कॉस थीटा इस वाले के कारण, और इसके कारण प्लस डीई कॉस थीटा, और ऊपर में आ जाएगा आपका डीई साइन थीटा, और नीचे में आ जाएगा आपका डीई साइन थीटा। स्प्लिट कर दिए, अगर इसको स्प्लिट किए तो डीई कॉस थीटा और डीई साइन थीटा, इसको स्प्लिट किए तो DE cos theta DE sine theta, DE sine theta DE sine theta opposite and equal है, तो ये दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड कट जाएगा। तो हमारा, हमारे पास जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा वो आपका आ जाएगा two DE cos theta, okay. अब डीई का वैल्यू कितना होगा, तो डीई इक्वल टू हो जाता है K Q by K D Q by R square. तो यहाँ पर के का वैल्यू कितना हो जाएगा, one by four pi epsilon naught D Q, D Q का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो लैम्डा इक्वल टू जानते हैं D Q by D L, D L के जगह हम डी एक्स लिख सकते हैं। अगर हम डी क्यू निकालना है तो lambda equal to D Q by D x, यानी डी क्यू का वैल्यू कितना हो जाएगा लैम्डा इंटू डी एक्स, और ये आर स्क्वायर, आर का वैल्यू कितना है, ये, ये आर है, तो आर, आर स्क्वायर का वैल्यू कितना हो जाएगा R square plus x square, यानी नीचे का वैल्यू कितना हो जाएगा R square plus x square. चलो पूरा लिख देते हैं रूट अंडर का होल स्क्वायर, तो स्क्वायर से रूट अंडर कट गया, तो हमारे पास डी का वैल्यू आ गया आपका one by four pi epsilon naught lambda D x divided by R square plus x square. अगर हम इसको, इस डी को हम इंटीग्रेट कर दें तो पूरा का पूरा हमारा electric field, a, long wire, infinitely long wire के कारण निकल जाएगा। तो इंटीग्रेट करते हैं, यहाँ से देखिए हमारा टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड जो आया है E net two D cos theta, तो टू बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ डी का वैल्यू आ जाएगा one by four pi epsilon naught lambda D x by R square plus x square into cos theta.
अब इंटीग्रेट कहाँ से कहाँ तक करेंगे, दूसरा ये समस्या है। तो हमने टू डी कॉस थीटा ले लिया है, तो हम इंटीग्रेट करेंगे यहाँ से, यानी जीरो से इंफिनिटी तक का। अगर हम यहाँ टू नहीं लिखते तो हम इंटीग्रेट करते हैं प्लस इंफिनिटी से माइनस इंफिनिटी तक, इसको माइनस लिख लो, माइनस इंफिनिटी तक। हमने टू पहले से ही ले लिया है, इस वाले पोर्शन का हमने ले लिया है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो हम जो इंटीग्रेट करेंगे हम जीरो से प्लस इंफिनिटी तक इंटीग्रेट करेंगे। तो इंटीग्रेट करो, यहाँ से हम जीरो से इंफिनिटी तक इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है, ओके। तो यहाँ से आपका four pi epsilon naught constant है, बाहर आ जाएगा, तो बाहर आपका आ जाएगा one by four pi epsilon naught, ठीक है, पहले से टू प्रेजेंट था, integration of lambda d x into r square plus x square into cos theta, ठीक है, ये डी एक्स है। यहाँ से देखो, यहाँ से tan theta equal to क्या हो जाएगा, x upon r, x equal to क्या हो जाएगा, आर टेन थीटा। अरे इस वाले ट्रायंगल में चलो यार, ये एंगल थीटा है तो टेन थीटा क्या हो जाएगा, perpendicular upon base. Tan theta equal to क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी x tan theta equal to हो जाएगा एक्स अपॉन आर, है कि नहीं। तो यहाँ से लिखो, यहाँ से tan theta equal to x upon r, यानी हम एक्स इक्वल टू लिख सकते हैं आर टेन थीटा। अगर एक्स को हम डिफ्रेंशिएट कर दें तो डी एक्स इक्वल टू होता है, हो जाएगा आर, टेन को अगर हम डिफ्रेंशिएट करें तो sec square theta into d theta, okay. तो डी एक्स का वैल्यू लिखो, यहाँ से आ जाएगा one by two pi epsilon naught, two two जा फोर कट गया, लैम्डा डी एक्स का वैल्यू हो जाएगा r sec square theta into d theta divided by r square plus x square into cos theta. X का वैल्यू हम लिख सकते हैं two pi epsilon naught, x का वैल्यू हम लिख सकते हैं कितना, आर स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का, सॉरी एक्स स्क्वायर का वैल्यू लिख सकते हैं r square plus r square into tan square theta, tan square theta, ऊपर में ये कॉस थीटा आ जाएगा और पहले lambda r sec square theta into d theta, ठीक है। यहाँ देखो one by four pi, one by two pi epsilon naught, यहाँ से lambda into r sec square theta into d theta into cos theta, r square common लो तो यहाँ जाएगा one plus tan square theta. तो one plus tan square theta equal to sec square theta. तो यहाँ से ये सेक स्क्वायर थीटा और ये सेक स्क्वायर थीटा कट गया, आर स्क्वायर से एक आर गया, तो क्या बच जाएगा हमारा, हमारा बच जाएगा one by two pi epsilon naught, ऊपर में आ जाएगा लेमडा डी थीटा इंटू, ऊपर में आ जाएगा lambda d theta into cos theta, नीचे में आ जाएगा आर। ओके, और इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक कर रहे हैं, जीरो से इंफिनिटी तक। जब एंगल की बात करें तो हम एंगल में लेंगे, तो एंगल में हम इंफिनिटी को पाई बाय टू कहेंगे, और यानी जीरो से हम पाई बाय टू तक इंटीग्रेट करेंगे, तो टू पाई एप्सिलॉन नॉट, यहाँ लेमडा बाहर आ जाएगा, ठीक है, कांस्टेंट है, और ये आर भी बाहर आ जाएगा, तो यहाँ integration of cos theta into d theta कहाँ से, जीरो से पाई बाई टू तक। यहाँ देखो, तो यहाँ से lambda by two pi epsilon naught into r cos theta d theta का, डी थीटा का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, साइन थीटा, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से पाई बाई टू, तो साइन जीरो का वैल्यू जीरो और साइन पाई बाई टू का वैल्यू वन, यानी आपका इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा आपका lambda by two pi epsilon naught into r. तो ये हम बिना गॉसियंस लॉ लगाए हुए इलेक्ट्रिक फील्ड पॉइंट पी पे आपको निकाल के दिखाएँ, ये देखिए। ओके, तो ये कुछ फायर्स टाइप क्वेश्चन रहे हैं, पुष्पा टाइप। तो फिर से हम मिलेंगे नई वीडियो में नई क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए all the best, thank you so much for watching culture NEET.